navneet rana ने जो 15 सेकंड वाला बयान दिया था, अब akbaruddin owaisi के बड़े भाई और एआईएमआईएम चीफ asaduddin owaisi ने navneet rana पर पलटवार किया है। इस वीडियो के जरिए हम आपको बताएंगे। न्यूज़ एटीन डॉट कॉम की ये खबर है। चुनौती दी है अब asaduddin owaisi ने और कहा है कि वो चाहे तो 15 सेकंड के बदले एक घंटा ले ले और बताए कि वो क्या कर सकती हैं। दरअसल akbaruddin owaisi के सालों पुराने बयान पर bjp नेता navneet rana ने कहा था कि मैं कहती हूं कि सिर्फ 15 सेकंड के लिए पुलिस हटा ली गई तो छोटे यानी कि akbaruddin owaisi तुम कहां से आए और कहां गए इसका पता भी नहीं चल पाएगा। navneet rana ने हैदराबाद में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए यह बयान दिया। अब asaduddin owaisi ने navneet rana को चैलेंज किया है। navneet rana की चुनौती पर प्रतिक्रिया देते हुए एआईएमआईएम प्रमुख asaduddin owaisi ने पलटवार किया और उन्होंने कहा कि उनसे 15 सेकंड के बजाय एक घंटे का समय ले लें और दिखाने के लिए कहा कि वो क्या कर सकती हैं। इस पर सियासी घमासान तो मचा ही है, वार प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही हैं, वार पलटवार भी हो रहा है। asaduddin owaisi ने आगे कहा कि मैं कहता हूं कि उन्हें 15 सेकंड दे दीजिए, क्या करेंगे आप? 1 लाख जैसा हाल करेंगे या जैसा मुख्तार के साथ किया? हम भी देखना चाहते हैं कि आप में थोड़ी भी इंसानियत बची है या नहीं, कौन डरा हुआ है। हम तैयार हैं, अगर कोई इसके लिए खुली अपील कर रहा है तो करे। पीएम आपका है, आरएसएस आपका है, सब कुछ आपका है, इसे करिए। आपको कौन रोक रहा है? हमें बता दीजिए कि हमें कहां आना है, हम आ जाते हैं। ये asaduddin owaisi ने बोला है। अब navneet rana ने क्या कहा था यह हम आपको बताएंगे। दरअसल हैदराबाद में bjp कैंडिडेट माधवी लता के पक्ष में जनसभा को संबोधित करते हुए navneet rana ने कहा था कि छोटा बोलता है कि 15 मिनट के लिए पुलिस को हटा दो, हम दिखाएंगे। मैं बोलती हूं कि छोटे तुम 15 सेकंड बोल रहे हो, हम बोल रहे हैं कि 15 सेकंड अगर पुलिस हटी तो छोटे तुम कहां से आए। और आगे उन्होंने कहा कि इस बयान का वीडियो उन्होंने शेयर भी किया और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपनी प्रतिक्रिया भी दी। इस वीडियो को शेयर करते हुए उन्होंने कहा कि दोनों ओवैसी भाइयों को भी उन्होंने हमला बोला है और उनको टैग किया है। आपको बता दें कि akbaruddin owaisi ने साल 2013 में बयान दिया था और कहा था कि यदि पुलिस को 15 मिनट के लिए हटा लिया जाए तो हम बता देंगे। आपको बताएं कि पिछले हफ्ते navneet rana ने यह कहकर विवाद खड़ा कर दिया था कि जो लोग जय श्री राम नहीं कहना चाहते वो पाकिस्तान जा सकते हैं। महाराष्ट्र के अमरावती से निवर्तमान निर्दलीय सांसद राणा ने कथित तौर पर रविवार को गुजरात में बोलते हुए ये टिप्पणी की थी। उन्होंने कहा था कि जो लोग जय श्री राम नहीं कहना चाहते वो पाकिस्तान जा सकते हैं।
ये हिंदुस्तान है, यदि आप हिंदुस्तान में रहना चाहते हैं तो आपको जय श्री राम कहना होगा। 2014 में navneet rana ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी के टिकट पर चुनाव लड़ा था, लेकिन वो चुनाव हार गई। अब 2019 की बात कर लेते हैं। 2019 में उन्होंने निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। इस बार वो bjp के टिकट पर अमरावती सीट से चुनावी मैदान में हैं और उनके जो बयान है वो चर्चा का विषय है, जिस पर सियासी पारा हाई है।